अमेरिकी कंपनी जॉनसन एंड जॉनसन की सिंगल डोज वैक्सीन को भारत में इमरजेंसी इस्तेमाल की मंजूरी मिल गई है। स्वास्थ्य मंत्री Mansukh Mandaviya ने यह जानकारी दी। खास बात यह है कि यह भारत में इस्तेमाल होने वाली पहली ऐसी वैक्सीन होगी जो कोरोना के खिलाफ सिंगल डोज में भी कारगर साबित होगी। Mansukh Mandaviya ने ट्वीट किया कि भारत ने अपनी वैक्सीन बास्केट का इस्तेमाल कर लिया है। जॉनसन एंड जॉनसन को भारत में इमरजेंसी इस्तेमाल की मंजूरी मिल गई है। आपको बता दें कि अब तक भारत में 5 वैक्सीन को इमरजेंसी इस्तेमाल की मंजूरी मिल चुकी है। मांडविया ने कहा कि कोरोना के खिलाफ हमारे देश की जंग को बढ़ावा मिलेगा। जॉनसन एंड जॉनसन ने 5 अगस्त को भारत सरकार से सिंगल डोज वैक्सीन के इस्तेमाल की मंजूरी मांगी थी। कंपनी के मुताबिक ट्रायल में वैक्सीन 85% असरदार दिखी है। कोविशील्ड, कोवैक्सीन, स्पुतनिक वी और मॉडर्ना के बाद जॉनसन 5वीं वैक्सीन है जिसे मंजूरी मिली है। हालांकि भारत में अभी सीरम इंस्टीट्यूट की कोविशील्ड, भारत बायोटेक की कोवैक्सीन, रूस की स्पुतनिक वी वैक्सीन का इस्तेमाल हो रहा है। सरकार केंद्रों पर कोविशील्ड, कोवैक्सीन लगाई जा रही है, जबकि प्राइवेट अस्पतालों में स्पुतनिक भी उपलब्ध है। दरअसल भारत में अभी इस्तेमाल हो रही वैक्सीन की 2 डोज ही दी जाती हैं। कोविशील्ड की 2 डोज 84 दिनों में, जबकि कोवैक्सीन की 4 से 6 हफ्तों के अंतराल में दी जाती हैं।